हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित भारद्वाज। NewsT के यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। भैया भूले तो नहीं हमें, पता चले उधर worldcup खत्म और इधर आप हमें भूल गए, क्योंकि अब प्रेडिक्शन तो कुछ होनी नहीं है, मैचेस तो अब जल्दी है नहीं। भैया भूल मत जाना, आपके व्यूज मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आज का जो मैं वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ वो है कि ICC ने मेंस T20 world cup के लिए अपनी 11 की टीम घोषित कर दी है और घोषित हुए हुए अभी जो है सिर्फ 8 घंटे ही बीते हैं, लेकिन उसके ऊपर कंट्रोवर्सी अभी से होनी शुरू हो गई है। चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, साउथ अफ्रीका हो, वेस्ट इंडीज हो या अपने प्यारा पाकिस्तान क्यों ना हो, अभी से ही सब जगह जो है कंट्रोवर्सी होनी शुरू हो गई है। कंट्रोवर्सी का रीज़न क्या है भैया, 11 की जो उन्होंने टीम चुनी है ना, वैसे तो 11 की नहीं 12 की चुनी है, ट्वेल्थ प्लेयर भी उन्होंने चुना है, बट जो 11 की टीम चुनी है उसमें सिर्फ 4 ही कंट्री के जो हैं वो लोग हैं, और उसमें भी सबसे ज़्यादा कौन सी कंट्री के हैं? ऑफ कोर्स अपनी इंडिया के। अरे भैया ज़्यादा होते तो चलो फिर भी समझ में आता, 11 में से 6 प्लेयर ऐसे हैं जो कि टीम इंडिया के हैं। यही कंट्रोवर्सी का सबसे बड़ा रीज़न हो रहा है। इसीलिए बार-बार कहा जा रहा है कि ICC is equal to BCCI। ये ICC ने जो है टीम नहीं बनाई है, bcci ने उनको लिस्ट दी है, वही जो है ICC ने छापी है। अब मैं आपको टीम बता देता हूं दोस्तों, और ये भी बताऊंगा आपको कि जो टीम में है 11 के 11 या 12 के 12, वो क्यों हैं, वो डिजर्व करते हैं इस जगह पे होना, इसीलिए वो लोग हैं। तो आइए शुरू करता हूं दोस्तों। ओपनिंग जो है वो अपने कर रहे हैं Rohitsharma, और साथ में उनके साथ जो है ओपनिंग करेंगे viratkohli. नहीं है दोस्तों इस टीम में, आप इस गलफत में मत रहिएगा कि पूरी की पूरी जो है इंडिया की टीम ही उठा के डाल दी है। viratkohli को इस टीम में जगह नहीं मिली है। ramanullahgurbaz अफगानिस्तान के जो विकेट कीपर बल्लेबाज हैं उनको जगह मिली है। तो Rohitsharma के साथ ओपनिंग वो करेंगे। वन डाउन पे आएंगे दोस्तों nicholaspooran. तो 3 नंबर की पोजीशन पर, यानी कि फर्स्ट नंबर पे इंडिया, सेकंड नंबर पे जो अफगानिस्तान का प्लेयर, थर्ड नंबर पे वेस्ट इंडीज का प्लेयर। तो 3 पोजीशंस पे 3 अलग-अलग देश। चौथी पोजीशंस पे भी दोस्तों इंडिया का ही प्लेयर है और वो है suruakumaryadav। पांचवी पोजीशन पे दोस्तों फिर से चौथे देश की एंट्री होती है और यहाँ पे है marcusstonis, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से खेलते हुए। तो पांच, शुरू के 5 में ही 4 अलग-अलग देश आ गए हैं दोस्तों। छठे नंबर पर लिया गया है hardikpandya को। सातवें नंबर पर दोस्तों लिया गया है axarpatel को। ये तीसरे इंडियन प्लेयर हैं जिनकी की इस team11 में एंट्री हुई है। आठवें नंबर पर लिया गया है दोस्तों rashidkhan को, अफगानिस्तान के दूसरे प्लेयर हैं ये। उसके बाद नौवें नंबर पे हैं jaspritbumrah, वो चौथे प्लेयर हैं इंडिया की तरफ से। दसवें नंबर पर है दोस्तों arshdeepsingh, अगेन इंडियन प्लेयर। और उसके बाद ग्यारहवें नंबर पर हैं दोस्तों fazalhaqfarooqi।
अफगानिस्तान के प्लेयर, अफगानिस्तान के बॉलर सबसे हाईएस्ट विकेट टेकर रहे थे अलोंग विद हर्षदीप, दोनों ने मिलकर जो है सत्रह सत्रह विकेटें ली थी दोस्तों। अब छह इंडियन प्लेयर्स हैं दोस्तों, तीन अफगानिस्तानी प्लेयर हैं, एक वेस्ट इंडीज का प्लेयर है और एक ही सिर्फ ऑस्ट्रेलिया का प्लेयर है। खाना पूर्ति के लिए उन्होंने, हालांकि साउथ अफ्रीका टीम जो है वो फाइनल्स में पहुंची थी, तो उन्होंने सिर्फ और सिर्फ एक बंदे को यहाँ पे एज ट्वेल्थ मैन लिया है और वो है एनरिच नॉर्किया। उनकी बॉलिंग काफ़ी अच्छी रही थी, इसकी वजह से उन्हें इलेवन में तो जगह नहीं मिल पाई, लेकिन ट्वेल्थ प्लेयर उनको एनरिच नॉर्किया को लिया गया है। अब क्यों लिया गया है दोस्तों, ये जो ग्यारह बारह प्लेयर हैं इनको, उसकी भी, उसके बारे में बात करते हैं। पहले बात करते हैं दोस्तों बैटिंग से। Rohitsharma, चलिए ramanullahgurbaz से ही बात करते हैं दोस्तों। आठ मैचेस खेले उन्होंने, 281 रन्स मारे उन्होंने, हाईएस्ट रन स्कोरर थे वो पूरे T20 I world cup में। पैंतीस की एवरेज है दोस्तों, 124 का स्ट्राइक रेट है। विकेट कीपर हैं, आप कह सकते हैं कि इनकी जगह जो है ऋषभ पंत हो सकते थे, लेकिन ऋषभ पंत ने जो है सिर्फ 171 रन मारे हैं और वो लिस्ट में काफ़ी नीचे हैं बैटिंग की। सबसे टॉप करते हैं दोस्तों ramanullahgurbaz, इसीलिए उनको Rohitsharma के साथ रखा गया है। ऑफकोर्स Rohitsharma सेकंड नंबर पर हैं, उन्होंने आठ मैचेस में दो सौ सत्तावन रन मारे हैं, एक सौ छप्पन का उनका स्ट्राइक रेट है, छत्तीस पॉइंट इकहत्तर की उनकी एवरेज है। इसके बाद नंबर आता है दोस्तों nicholaspooran का। nicholaspooran ने 228 रन मारे हैं एक सौ छियालीस पॉइंट पंद्रह की एवरेज से। इनकी एवरेज जो है वो रही है अड़तीस की। अब आप लोग ये क्वेश्चन भी कर सकते हैं भैया Travis Head, Quinton de Kock, Ibrahim Zadran, इन सब ने ज़्यादा रन मारे हैं, लेकिन फिर भी जो है वो nicholaspooran को ही क्यों लिया गया? तो भैया उसकी जो प्रॉब्लम है वो ये है कि मेरा भी ये मानना है कि ट्रेविस हेड को लेना चाहिए था। उन्होंने 255 रन मारे हैं, थर्ड नंबर पे हैं वो। ट्रेविस हेड को ज़रूर लेना चाहिए था। स्ट्राइक रेट उनकी है एक सौ अट्ठावन, जो कि nicholaspooran से ज़्यादा है। nicholaspooran की 146 है और एवरेज जो है इनकी बयालीस पॉइंट पाँच। जितने भी बैट्समैन हैं दोस्तों उसमें सबसे अच्छी एवरेज जो है वो एंड्रू ग्राउस की है, जो यूएसए के बैट्समैन हैं, और उसके बाद जो एवरेज आती है वो ट्रेविस हेड की आती है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों nicholaspooran की जगह जो है ट्रेविस हेड को लेना चाहिए था, लेकिन फिर वेस्ट इंडीज की तरफ से रिप्रेजेंटेशन के लिए शायद कोई बचता ही नहीं। बट आपको बेस्ट टीम अगर चाहिए तो आप देश वाइज थोड़ा ना देखोगे, आप तो जिनके बेस्ट आंकड़े रहे हैं उन्हीं को देखोगे। तो यहाँ पे एक ICC से गलती हुई है कि उनको ट्रेविस हेड को टीम में लेना चाहिए था। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं हम लोग, इसके बाद नंबर आता है suruakumaryadav का। suruakumaryadav ने जो है वो सिर्फ एक सौ निन्यानवे रन मारे हैं तिरपन उनका हाईएस्ट था, दो उन्होंने हाफ सेंचुरीज मारी थी। और उनका स्ट्राइक रेट क्या था दोस्तों? उनका स्ट्राइक रेट था 135 का। इसमें भी अब दोस्तों कंट्रोवर्सी हो सकती है कि आपने क्विंटन डिकॉक को क्यों नहीं लिया, या आपने एंड्रयू गाउस को या जोस बटलर को क्यों नहीं लिया। जोस बटलर ने भी 214 रन मारे दोस्तों बयालीस पॉइंट अस्सी की एवरेज से, और एक सौ अट्ठावन का उनका स्ट्राइक रेट था। तो मेरे हिसाब से दोस्तों यहाँ पे जोस बटलर को इंक्लूड करना चाहिए था, लेकिन suruakumaryadav ने दो मैच विनिंग फिफ्टीज लगाए थे, उन्हीं की वजह से इंडिया वो दो मैचेस जो है वो जीत पाई थी। जोस बटलर का सिर्फ एक ही मैच में जो है कंट्रीब्यूशन रहा था, मैच विनिंग जो कंट्रीब्यूशन था वो रहा था। इसकी वजह से suruakumaryadav को हायर रेट किया गया है और उनको ज़्यादा अच्छा जो है मतलब टीम में उनको जगह मिली है। और प्लस उनकी जो फाइनल में कैच थी फाइनल ओवर में, वो तो एक बहुत बड़ा रीज़न है ही है दोस्तों उनको टीम में रखने का। अच्छा, उसके बाद दोस्तों marcusstonis आते हैं। marcusstonis जो है वो बहुत ही अच्छी जो है उनकी बॉलिंग भी रही और बैटिंग भी रही। तकरीबन 10 विकेटें उन्होंने ली हैं दोस्तों अपने पूरे जो है वो बॉलिंग में। marcusstonis का जो रिकॉर्ड है उन्होंने एक सौ इक्यावन रन खाए हैं, 10 विकेटें ली हैं, 15 की एवरेज है उनकी विकेटें लेने की। और एक जो माफ़ कीजिए इकोनॉमी जो है उनकी वो 8.8 है, वो हायर है। ऑलराउंडर के तौर पे उनको लिया गया दोस्तों। बैटिंग में जो है marcusstonis का, उन्होंने बैटिंग भी जो है अच्छी करी है। एक सौ चौंसठ की स्ट्राइक रेट से उन्होंने 169 रन मारे हैं और उनकी एवरेज रही है 42.25। बहुत ही बेहतरीन एवरेज है दोस्तों। सिर्फ बॉलिंग में इकोनॉमी के बेसिस पे आप कह सकते हैं कि उनकी इकोनॉमी जो है बॉलिंग में काफ़ी ज़्यादा रही है 8.88, बट 10 विकेटें और 167 रन अगर आपको कोई मारकर दे सकता है, वो भी बयालीस की एवरेज और 164 की स्ट्राइक रेट पे, तो आपको टीम में रखना बनता है उसे। इसके बाद दोस्तों आते हैं hardikpandya के ऊपर। hardikpandya ने जो है वो उन्होंने भी तकरीबन दस विकेटें ही ली हैं, ग्यारह विकेटें ली हैं, माफ़ कीजिएगा। उन्होंने <clears throat> डेढ़ सौ रन दे के ग्यारह विकेटें ली हैं, माफ़ कीजिएगा एक सौ इक्यानवे रन दे के ग्यारह विकेटें ली हैं। सत्रह पॉइंट छत्तीस की उनकी जो है वो एवरेज थी विकेट लेने की और सात पॉइंट चौंसठ की उनकी इकोनॉमी थी। और साथ में उन्होंने रन कितने मारे हैं दोस्तों, रनों के मामले में भी अगर देखा जाए तो आ, कहाँ गए कहाँ गए कहाँ गए भैया, hardikpandya ने 144 रन मारे हैं दोस्तों, 48 की एवरेज है उनकी, 48 की, और एक सौ इक्यावन की जो है उस स्ट्राइक रेट से उन्होंने रन मारे हैं। तो भैया दोनों ऑलराउंडर तो अपने आप को जस्टिफाई करते हैं, चाहे बैटिंग हो या बॉलिंग हो, दोनों की स्ट्राइक रेट भी अच्छी है और साथ में ही उनकी जो है विकेट लेने की क्षमता भी अच्छी है, रन भी उन्होंने ठीक ठाक मारे, एवरेज भी दोनों की अच्छी है।
इसके बाद दोस्तों आते हैं टीम के ऊपर, तो इसके बाद नाम आता है axarpatel का। axarpatel ने रन तो ज़्यादा नहीं किए हैं दोस्तों, रन तो उनके 100 के करीब ही हैं, लेकिन विकेट्स की जहां तक बात है तो विकेट्स उन्होंने जो है axarpatel ने, आ, मैं अभी आपको बताता हूँ, axarpatel हैं दोस्तों, axarpatel ने 9 विकेटें ली हैं दोस्तों। माफ़ कीजिएगा, axarpatel का जो डेटा है वो गायब हो गया है मेरे से। axarpatel ने जी हाँ 9 विकेटें ली हैं दोस्तों, 19.22 की एवरेज से इकॉनमी उनकी रही है 7.86। आठों के आठों मैच खेले हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं अपने आप को जस्टिफाई करते हैं दोस्तों टीम में आने के लिए। बैटिंग में भी इन्होंने अच्छी एवरेज से तकरीबन 30 की एवरेज से इन्होंने रन किए हैं और स्ट्राइक रेट भी इनका जो है 140 के आसपास का रहा है। इसके बाद आते हैं दोस्तों rashidkhan के ऊपर। rashidkhan ने 10 विकेटें ली हैं, इकॉनमी रही है उनकी 6.64 की, 7 से कम की इकॉनमी है। T20 में बहुत अच्छी इकॉनमी है दोस्तों। 19 रन इन्होंने खर्च किए हैं एक विकेट लेने के लिए, तो इकॉनमी इनकी काफ़ी अच्छी रही है दोस्तों। रनों के मामले में भी अगर मैं बात करूं तो रनों के मामले में ये मुझे काफ़ी पीछे नज़र आते हैं। I think इनके भी जो हैं वो 100 के करीब ही रन हैं, उससे ज़्यादा नहीं है। जी हाँ, 100 के करीब ही इनके रन बन रहे हैं। तो रनों के तो नहीं, खैर इनको एज बॉलर ही लिया गया तो बॉलर ही इनको जो है ट्रीट किया जाएगा। उसके बाद आते हैं दोस्तों jaspritbumrah। jaspritbumrah का आपको पता है कि उन्होंने 15 विकेटें ली थी। उनकी जो इकॉनमी थी वो थी दोस्तों सबसे कम 4.12 की, मतलब एक ओवर में उन्होंने सिर्फ 4.12 रन दिए हैं। इससे अच्छी इकॉनमी दोस्तों T20I में किसी भी बॉलर की ना है, ना होगी, ना कभी रहेगी, ना ही कभी थी। 4.12 रन दिए उन्होंने सिर्फ एक ओवर में। और अगर आप इनके एवरेज की बात करें कि कितने रन खर्च करके इन्होंने विकेटें लिए, तो वो है 8.8। 9 रन से भी कम देकर इन्होंने जो है 15 विकेटें झटकी हैं दोस्तों। ऐसे आउटस्टैंडिंग बॉलर को तो आपको टीम में रखना ही चाहिए। इनके बारे में तो खैर कोई कंट्रोवर्सी है भी नहीं। इसके बाद नाम आता है दोस्तों arshdeepsingh का। उन्होंने 17 विकेटें ली हैं, 12.64 की एवरेज है, 7.16 की इनकी इकोनॉमी है। 7 की इकोनॉमी ठीक ठाक है दोस्तों। और लास्ट में आता है दोस्तों fazalhaqfarooqi का नाम। fazalhaqfarooqi ने जो है उन्होंने भी 17 विकेटें ली थी, अफगानिस्तान के फास्ट बॉलर हैं ये। 9.41 अफगानिस्तान के फास्ट बॉलर के लिए सबसे बड़ी बात है दोस्तों, 9.41 की एवरेज है इनकी, मतलब सिर्फ 9.41 रन इन्होंने खर्च किए हैं विकेट लेने के लिए। इकोनॉमी इनकी रही है 6.31, तो इकोनॉमी भी इनकी बेहतरीन रही है दोस्तों। नो डाउट इनको भी टीम में होना ही चाहिए।
इसके बाद जो ट्वेल्थ मैन है दोस्तों, ट्वेल्थ मैन में आते हैं अपने एनरिच नॉर्किया, साउथ अफ्रीका के प्लेयर, इकलौते प्लेयर हैं जो ट्वेल्थ की टीम में है, इलेवन की टीम में तो जगह नहीं बना पाए दोस्तों। तो <clears throat> इनको जो है तेरह पॉइंट चालीस रन की इनकी जो है वो एवरेज बैठती है एक विकेट लेने के लिए। पंद्रह विकेटें इन्होंने भी ली हैं बुमराह के बराबर, और पाँच पॉइंट चौहत्तर की इकोनॉमी रही है इनकी दोस्तों। फाइव पॉइंट सेवन फोर रन इन्होंने पर ओवर खर्च किए हैं। बुमराह के बाद इनकी इकोनॉमी सबसे अच्छी रही है दोस्तों। rashidkhan की भी छः पॉइंट सोलह रही थी और इवन fazalhaqfarooqi की भी छः पॉइंट इकतीस रही है। तो एंड्रू नॉर्किया को भी, क्योंकि आपको टीम देखिए बैलेंस करनी होती है, आपको या तो दो पेसर, तीन पेसर या दो स्पिनर खिलाने होते हैं, ऑलराउंडर खिलाने होते हैं, तो टीम को बैलेंस आउट करने के लिए यहाँ पे आप कह सकते हैं कि शायद एनरिच नॉर्किया छूट गए हैं। एक ही मेरा दोस्तों एक्सेप्शन है, और वो एक्सेप्शन है कि ट्रेविस हेड को होना चाहिए था यहाँ पे suruakumaryadav की जगह, बट क्योंकि उन्होंने, जैसा कि मैंने कहा कि शायद शायद हो सकता है कि suruakumaryadav जो हैं उनका दो जो दो मैच विनिंग इनिंग्स थी वो होनी हुई थी, प्लस उन्होंने जो फाइनल में कैच लिया शायद इसकी वजह से उनको जगह दी गई है। तो जोस बटलर और ट्रेविस हेड को दोस्तों इसीलिए जगह नहीं मिली है क्योंकि suruakumaryadav ने दो मैच विनिंग इनिंग्स खेली थी, प्लस जो फाइनल में कैच थी उनकी बहुत बेहतरीन कैच थी, उसकी वजह से पूरा मैच पलट गया था दोस्तों। हालांकि छः बॉलों में सोलह रन चाहिए थे, अगर उस बॉल पे छक्का चला जाता तो मैच साउथ अफ्रीका की तरफ भी जा सकता था। तो दोस्तों आशा करता हूं कि अब मेरे इतना एक्सप्लेन करने के बाद जो है कंट्रोवर्सी नहीं होनी चाहिए। अगर कोई कह रहा है कि भैया कंट्रोवर्सी है, इंडिया के छः प्लेयर्स लिए रहे हैं, तो भैया आप उनको ये रिकॉर्ड उठा के दिखा दीजिएगा, नहीं तो ये वीडियो भेज दीजिएगा कि भैया रिकॉर्ड्स के हिसाब से वीडियो, इस वीडियो के हिसाब से, रिकॉर्ड्स के हिसाब से इंडियंस ने बेस्ट परफॉर्म किया है, इसलिए इंडियंस की जगह बनती है। एक आधा प्लेयर इधर उधर हो सकता है, बट ठीक है, दुनिया से गलती होती है, इंसान गलतियों का पुतला है। ICC में भी लोग जो हैं वो इंसान ही बैठे हुए हैं, एक आधी गलती तो यार भगवान भी माफ़ कर देते हैं, हम लोग तो फिर भी इंसान हैं, तो एक आधी गलती हुई है दोस्तों, ज़्यादा गलती नहीं है। बल्कि मैं कहता हूँ कि शायद प्लेयर्स को फिट करने के लिए ही जो है उन्होंने सब एक आधा जो है वो मिसमैच किया है या अपनी तरफ से उन्होंने सोच रख के किया है। तो आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को आपने लाइक कर ही दिया होगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप बता सकते हैं कि आपकी टीम क्या होनी चाहिए, ICC की मैच करती है या नहीं मैच करती, कौन से प्लेयर डिफरेंट हैं आपके, मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कर ही दीजिएगा, स्पेशली उन लोगों को तो ज़रूर शेयर करिएगा जो कि इस चीज़ को कंट्रोवर्सी बनाने में लगे हुए हैं कि टीम इंडिया के छः प्लेयर्स डाल दिए हैं ग्यारह में। अभी के लिए दोस्तों इतना ही, जल्दी ही आपसे मिलूंगा, अलविदा।